नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूटूब चैनल टेरिस गार्डनिंग में आप लोग मेरे चैनल पर अगर नए है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जिरूर कर लें और बेल आइकन दबादें ताकि आग हमें PVC पाइप चीए होगा जिसे अपने गमले के हिसाफ से नाप के हमें टुक्रों में काट लेना है तो सिंगल पॉट स्टेंड बनानी के लिए दोस्तों इस प्रकार से देखी काटना है और इसे काट लेना है अपनी गमलों की साइज के हिसाफ से नाप के जिसके लिए हमे से हम बनाएंगे अपने गंपले के लिए या फिर ग्रो बैक के लिए आप सिंगल पॉट इस्टेंड तो दोस्तों इस परकार हमें क्रोश्टी से चार इंच की सड़ी जो पाइप है हमारी कटी हुई उसे हम cross Tea में चारो तरफ से fit कर लेंगे इस परकार अच्छे से fit करेंगे ताकि ढीला ना रह जाए या फिर निकले ले ना चारो तरफ से हमें इसे fit कर ले आगे इस परकार और इसे चारो तरफ से fix कर लेना है इसके चारों तरफ हम टी लगाएंगे चारों तरफ टी लगाने के बार इस प्रकार से दोस्तों इसको हमें अच्छे से फिक्स कर लेना है दोस्तों पॉट स्टेंड बनाने के लिए हमारा गमला जो हम छटों पर रखते हैं अपने आफिर टेरस पर बालकनी में रखते हैं तो उसमें से पानी निकलता है और वह पानी छट पर जमा रहता है गमले की आसपास गमले के नीचे तो उससे हमारे छट को नुक्सान अब फ क्रिक्नि जो थमारी चार इंच की पाइप है क्या गाज ねंज के पीसे ते उन हेल एक साइट से लगा लेते हैं वह मारे पाट के पैरों को काम करेंगी लिए मचलम अपनी वाट की हाइट चार इंच जमीन से चार इंच उपर रखते हैं इतना सफिसियंट होता है हमा अब इसके बाद हम इन टी में ऊपर की तरफ लगाना है दो इंच का पीस दो इंच का पीस लगा के इसे अच्छे से हम प्रेस कर लेते हैं ताकि वह बैठ जाए टी में और चारो तरफ इसे लगाने के बाद अब इसे हम इंड कैप से बंद कर देंगे दोस्तों इससे थोड़ हो काम करेगा बर पूर काम करेगा यह थोड़ा सब देखने में अच्छा लगता इस वज़े से मैं ने लगाया है आप तो इससे प्रिकार से आप देख सकते हैं यह मेरा मैंने 15 इंच की गंबले के लिए 15 इंच के लिए यह इसे देख सकते हैं मैं आपको इस पर रख के भी दिखाऊंगा अपना ग्रोबैक और इसे छोटा एक इस्टेंड भी बना कि मैं आपको दिखाऊंगा इसी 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 इस्टेंड की मदद से कि आप इसे छोटा भी बना सकते हैं तो देखे दोस्तों इस ब्रकार यह अपना इस्टेंड बनके पूरी तरह से तयार है और इस पर मैं अपना 15 इंच का 15 वाई 15 का ग्रोबैर यह देखे दोस्तों पूरी तरह से इस पर फिट हो गया है अब मैं इसको आपको ग्राउंड बे पर लगा हुआ है अब हम दोस्तों बात करते हैं इसी में हम इसी को ही जो इसमें हमने 6 इंच का टोकड़ा लगाया हुआ था अपने 15 इंच के ग्रोबैक के हिसाफ से अब उसे हम छोटे टोकड़े लगाएंगे 4-4 इंच के जिसमें की हम प्लास्टिक पॉर्ट है हमारा उस जूएंट रखेंगे तो आप शैंच वाले पीसे निकाल के अलरकर लिजे, बाकी सारे वैसी ही रहेंगे चैंच की सारी पीसेश निकाल लीजिए इस परकार और उन्हें निकालने के बाद उस चैंच की जगह ही आप अपने किसी भी गंबले की साइज के हिसाब से जो उसका बेस है उसका आप मेजर कर लीजिए और उसके बेस की साइज के हिसाब से यह देखिए चार इंच का है मेरा उसको बेस के हिसाब से मेजर करने के बाद आप वो यूज करिए और आपको अपने गंबले की साइज के हिसाब से इस्टेंड बना लेंगे आप और उस पर आप अपना गंबला रखी देखने में भी अच्छा लगता है और कम पैसे में आप खुद अपने घर पर ही बना लेंगे और अपने टेरेस को सीलन से या फिर किसी भी तरह के नुकसान से बचाएंगे देखे इस प्रकार हमने सारे ज लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आगे इस तरह की आने वाली सारी वीडियो आप तक पहुंचें कोई वीडियो मिसना हो देखें दोस्तों यह मेरा चार इंच के इसाब से मेरे प्लास्टिक पॉट के लिए मेरा स्टे प्लास्टिक पॉट जो कि इस पर बहुत ही आसानी से पूरी तरह से फिट हो गया है और यह देखिए आप नीचे से कितना सुन्दर लग रहा है तो आप सभी जरूर कीजिएगा और धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए